आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे कैप्सूल गिल की। कौन है कैप्सूल गिल? मैंने कल एक मूवी देखी, Mission Raniganj. आ, Mission Raniganj जो है, मुझे थोड़ा सरप्राइज हूं मैं कि क्यों आ, ये जो मूवी है इसका कोई प्रमोशन नहीं है या मतलब एकदम ही ऐसा ठंडे बस्ते में पड़ी हुई है, क्योंकि ऐसी मूवीज हर किसी को देखनी चाहिए, कंपलसरी होना चाहिए, क्योंकि इस तरीके की मूवी देखते तो हमारे जो रियल लाइफ हीरोज हैं उनको ग्लोरीफाई करती है, साथ ही साथ जो और भी चीजें हैं उनके बारे में हमको जानने को मिलता है। बहुत ही इंटेलिजेंट तरीके से ये मूवी जो है वो बनाई गई है। और सबसे बड़ी बात है, जो हमारे जेएस गिल हैं, जिनको कैप्सूल गिल के नाम से जाना जाता है, उनको ये मूवी ऑनर कर रही है। 16 नवंबर को कोल इंडिया रेस्क्यू डे मनाती है। क्यों रेस्क्यू डे मनाती है 16 नवंबर को? क्योंकि जेएस गिल ने पैंसठ माइनर्स को रेस्क्यू किया था। आपको पता है, एक असंभव काम जो कि बहुत ही मुश्किल था होना, वो जेएस गिल ने, जसवंत सिंह गिल ने करके दिखाया था। क्या काम था वो? भारत में बहुत सारी कोल माइंस है, आपको पता ही है। इन कोल माइंस का कॉन्ट्रैक्ट मिलता है। कोयला बहुत ज्यादा जरूरी है। हमारी 80% जो एनर्जी की डिमांड है वो कोयले से जो है वो फुलफिल हो रही है। जेएस गिल का जन्म होता है अमृतसर में उन्नीस सौ सैंतीस। 2019 में उनका इंतकाम हुआ, इंतकाल हुआ और भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। बट एक शानदार करियर उनका रहा है, जबरदस्त करियर रहा है। 1965 में आईआईटी गए वो, आईआईटी धनबाद, आईएसएम धनबाद से उन्होंने अपने इंजीनियरिंग की और उसके बाद माइन ऑफिसर वो, एज अ जूनियर ऑफिसर वो रानीगंज जो कि बंगाल में है, आपको पता ही है, और एक वो कोल माइन है, वहां पे वो भेजे गए। अब 1918 का 89 का दौर था। 1989 का दौर ऐसा था कि जो वीपी सिंह थे उस समय प्रधानमंत्री बने थे और बहुत समय उस समय जो भारत की राजनीति थी, मंडल कमंडल की राजनीति हो रही थी, तो काफी कुछ ऐसा था जो you know it was very chaotic. और उसी बीच एक बहुत बड़ा हादसा होता है। रानीगंज जो कि एक बहुत बड़ी कोल फील्ड है। देखिए, कोल माइंस में अक्सर हादसे होते रहते हैं। यस, आपने वो मूवी देखी होगी काला पत्थर, जिसमें शत्रुघ्न सिन्हा, अमिताभ बच्चन, उस पर भी ऐसे एक हादसे की बात की है। और ये उस समय की रियलिटी और आज भी ये रियलिटी है। माइंस में जो काम होता है ना वो बहुत ही ज्यादा डेंजरस होता है, स्पेशली जब आप कोल फील्ड्स में काइंड, अब तो ऐसा हो गया है कि जो भी फील्ड है, चाहे वो कोल फील्ड हो, चाहे वो गोल्ड फील्ड हो, ठीक है, फील्ड मतलब आप समझ ही सकते हो ना कि इसको ब्लास्ट किया जाता है। कई तरीके के माइनिंग प्रोसेस होता है, ओपन कास्ट माइनिंग होते हैं, ड्रिलिंग होता है, ठीक है ना। तो फील्ड्स मतलब है कि जहां पे आपके मिनरल्स हों, ठीक है, जहां पे आपके रिसोर्सेज हों। तो आपको पता ही जो छोटा नागपुर प्लेटो जिसमें झारखंड, बिहार, कलकत्ता, उड़ीसा ये आता है, बहुत सारे मिनरल्स वहां पे आपको मिलेंगे, बॉक्साइट से लेकर कॉपर से लेकर कोल से लेकर। और कोल आपको पता ही, जैसा कि हमने बताया, भारत में 80% जो बिजली की आपूर्ति है वो कोयले से ही होती है। एनर्जी की आपूर्ति कोयले से ही हो रही है। National thermal power corporation NTPC कोयले को जलाती है, टरबाइन को घुमाती है, बिजली खंभों से होते हुए जनरेटर तक पहुंचते हुए, ट्रांसफार्मर तक पहुंचते हुए हमारे घरों में आती है।
तो वही कोयला निकालने का काम रानीगंज में, और रानीगंज में जो कोयला है वो बहुत ही अच्छा है, वो आ, काफी उच्च क्वालिटी का कोयला वहां पे मिलता है। कोयले के आपको पता है ना चार प्रकार होते हैं, चलो बताओ भैया, वो हाईएस्ट क्वालिटी फॉर्म ऑफ कोल जिसमें सबसे ज्यादा कोल कंटेंट होता है वो कौन सा है, कमेंट बॉक्स में बताओ। ओके, तो रानीगंज में 13 नवंबर 1989 को एक हादसा होता है, ब्लास्ट होता है एक, और इसमें बोला जाता है कि मैनेजमेंट का नेग्लिजेंस था, और उस ब्लास्ट में लगभग 235 माइनर्स जो है वो फंस जाते हैं। अब आमतौर पे लिफ्ट जो होती है वो नीचे जाती है, धीमे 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 नीचे जाएगी, साइट पे पहुंचेगी और उसके बाद माइनर्स उतरेंगे, अपनी शिफ्ट खत्म करेंगे और फिर वो ऊपर जाएंगे। तो यहां पे जो दो सौ पैंसठ माइन-, 235 माइनर्स काम कर रहे थे उनमें से पैंसठ माइनर्स वहीं फंस गए। बेसिकली चौसठ थे, एक जसवंत सिंह गिल थे, वो मैं बताऊंगा अभी आगे कैसे। तो अब उसमें हुआ क्या कि जब ये ब्लास्ट हुआ तो एकदम से पानी आने लगा। अब आप ये समझ सकते हैं कि बहुत बड़ा, अ, एक पिट, ठीक है, माइन पिट, पानी आ रहा है चारों तरफ से, ऑक्सीजन की कमी, लिमिटेड वहां पे ऑक्सीजन, जब आप नीचे जाते हो ना, कोल माइन है और आपको पता है हाइड्रोकार्बन है, वो रिएक्शन होगा, जहरीली गैस बनने का खतरा, और अगर पानी आ गया तो वो और डेंजरस, जो माइनर्स है वहां के लिए डेंजरस, पानी रिएक्ट करेगा, जहरीली गैस बनाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड हो गई, मीथेन हो गई, सांस लेना आपका मुश्किल हो जाता है, राइट। तो पानी आने लगा एकदम से, अब वहां पे माइनर्स फंस गए। 235 में से इकहत-, अ, एक सौ इकहत्तर माइनर्स तो ऊपर आ गए, लेकिन चौसठ माइनर्स जो है वो वहीं फंसे रह गए। अब चौसठ लोगों की जान खतरे में कि आखिरकार ये बाहर कैसे निकले। तो बहुत सारे लोग आए। अब मूवी में तो बहुत पॉलिटिक्स भी दिखाई है कि, और ऐसा होता भी है एक्चुअली, जनरल में भी ऐसा होता है। अगर आप इन जनरल में देखो, और मैं रिसर्च भी कर रहा था जब बहुत सारे आर्टिकल्स पढ़े, क्योंकि देखिए ये अनफॉर्चुनेट <laughs> हमारे लिए, मैं क्या बताऊं कि भारत में ऐसे लोगों के बारे में ज्यादा जानकारी नहीं है। अगर मूवी नहीं बनती तो शायद पता भी नहीं होता। ऐसे बहुत सारे सुपर हीरोज हैं भाई, पैंसठ लोगों की जिंदगियां बचाई थी, आप समझ सकते हैं इतने लोगों की उन्होंने जिंदगियां बचाई। मतलब वो भगवान से, रानीगंज में उनको भग-, भगवान की मूर्ति के साथ उनकी मूर्ति लगाई जाती थी, उनकी फोटो लगाई जाती थी, लोग उनको पूजते थे, ठीक है। तो बहुत सारी पॉलिटिक्स भी होती है, कुछ लोग पॉलिटिक्स के चक्कर में लोग मर जाएं, मरने दें। नायक मूवी में डायलॉग नहीं, लोग मरते हैं तो मरने दो, उसी से तो हमारी सियासत चलेगी, और ऐसा ही होता है। लेकिन कुछ लोग, ज्यादातर लोग 70 टू 80% लोग अच्छे होते हैं और वो इस काम के लिए आगे आएंगे। तो अब जीएस गिल उनमें से एक थे। जीएस गिल के लिए सबसे पहले तो यही था कि कुछ भी करके माइनर्स को निकालना है, ठीक है। तो एक प्रॉपर टीम बनाई जाती है। सबसे पहले तो पानी जो है वो पाइप से निकाला जाता है और उसके बाद एक कैप्सूल जो है वो बनाई जाती है। वो कैप्सूल 7 फीट लंबी, और मतलब हाइट जो है टोटल सात फीट तक होती है और 22 फीट जो है उसकी टोटल जो है वो डायमेंशंस होते हैं। अब उसमें क्या होता है कि आपको एक पहली बात तो एक ड्रिल की, ड्रिलिंग की जाती है, क्योंकि समय बहुत कम होता है, लगभग 50 घंटे का ही समय होता है। और अगर 50, क्योंकि एक तो पानी आ रहा है, पानी के साथ साथ उसमें जहरीली गैस बन रही है जो कि कार्बन डाइऑक्साइड है, जो कि उनकी जान ले लेगी। शुरुआत में जब यह हादसा होता है हर कोई यही कहता है कि कोई भी नहीं बचा होगा। कोल इंडिया भी कहती है कि डिक्लेयर कर दो, ऑफिशियल कर दो कि कोई भी नहीं बचा होगा। लेकिन जीएस गिल की सूझबूझ थे, वो कहते हैं कि एक भी अगर इंसान बचा है तो वो उनको हमारी, उनको निकालना हमारी ज़िम्मेदारी है। तो उनकी सूझबूझ से यह पता लगता है कि अंदर पैंसठ माइनस बचे हैं। अब उनको बचाने के लिए जद्दोजहद शुरू होती है। ड्रिलिंग की जाती है, पहले पूरा ड्रिल किया जाता है और उसके बाद ड्रिलिंग के बाद एक कैप्सूल बनाई जाती है। अब कैप्सूल क्या होता है कि जब कैप्सूल बनाते हैं तो डेढ़ सौ फीट तक आपको अंदर जाना है, डेढ़ सौ फीट की क्रेन नहीं मिल रही। भाई ये जमीन है, यहाँ पे ड्रिलिंग शुरू हुई है, ये यहाँ पे माइनस जो है फंसे हुए हैं, तो वो ड्रिलिंग पाइप इतना लंबा होना चाहिए, लेकिन डेढ़ सौ फीट की क्रेन नहीं मिल रही, तो डेढ़ सौ फीट की क्रेन का इंतजाम किया जाता है। ओके, लेकिन उसको भी आने में वक्त लगता है। 1989 का जमाना है बेटा, उस समय टेक्नोलॉजिकली हम इतने एडवांस नहीं थे, रिसोर्सेज के लिए जद्दोजहद करनी पड़ती थी। तो मैनुअली जो है वो इस कैप्सूल को नीचे भेजा जाता है। अब सबसे बड़ी बात यह है, कोल इंडिया ने बोला कि ये भेजेंगे कैसे, एक ऑफिसर को नीचे जाना पड़ेगा। जीएस गिल ने बोला मैं इस कैप्सूल के अंदर बैठ के नीचे जाऊँगा और एक एक करके बाहर निकालूँगा सबको, और आखिरी में मैं आऊँगा। तो जब जीएस गिल अंदर जाते हैं तो कोल इंडिया वाले कहते हैं नहीं भाई तुम नहीं जाओगे, बिल्कुल नहीं जाओगे, बट वो जाते हैं, ठीक है, और उसके बाद वो नीचे जाते हैं। पैंसठ लोग जान पे बनी है, हर कोई कहता है कि हम पहले जाएँगे, हम पहले जाएँगे, तो कैप जो जीएस गिल है वो सबको चिट देते हैं कि जो जिसका नंबर आएगा वो पहले जाएगा। तो ऐसे करते करते एक एक इंसान को अंदर डाल के कैप्सूल से बाहर निकाला जाता है। अब प्रॉब्लम यह होती है कि लिमिटेड टाइम है, पचास घंटे हैं आपके पास, कम या मान लीजिए, गैस जो है, पानी जो है वो रिएक्शन हो रहा है लगातार, जो है वो पिट में गैस और पानी दोनों ही भरते जा रहे हैं, ऊपर आना है आपको, ओके, ऊपर आने में और जाने में पंद्रह मिनट लग रहे थे क्योंकि काम मैनुअली हो रहा था, क्रेन नहीं आ रही थी, तो ये बड़ा टाइम टेकिंग था इसमें। तो अल्टीमेटली लास्ट में 20 से 25 माइनस बच ही जाते और उनकी मौत हो जाती है, इंक्लूडिंग जीएस गिल। लेकिन फिर फाइनली क्रेन आती है और यह काम तीन मिनट में पूरा होता है। अब उसके बाद ऐसे करते करते सबको बाहर निकाल लिया जाता है और आखिरी में जीएस गिल होते हैं। तो उन्होंने पैंसठ जिंदगियों को बचाया। 16 नवंबर को रेस्क्यू डे कोल इंडिया मनाता है, उनको फैसिलिटेट करता है। इस काम के लिए उनको रक्षा पदक मिला।
वहाँ के जो लोग थे उनके लिए वो भगवान हुए, उनकी पूजा करनी शुरू की और जीएस गिल का नाम कैप्सूल गिल बना और इसी पे ही मूवी बनी है रानीगंज। ये मूवी जब खत्म होगी तो मैं आपको बताता हूँ कि आपकी आँखों में आँसू होंगे आखिरी में। और बस दुख इसी बात का है कि इतनी शानदार मूवी क्यों उनका प्रमोशन नहीं हो रहा है या क्यों वो इतना नहीं चल रही है या I don't know, but ऐसी मूवीज को डेफिनेटली देखना चाहिए ताकि आगे आने वाले समय में ऐसे ही लोगों के ऊपर, रियल लाइफ लोगों के ऊपर मूवी बन सके और हर किसी को पता चल सके कि क्या शानदार काम किया था। तो ये छोटा सा लेक्चर था, आप मुझे बताइएगा आपको कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में भी मुझे बताइएगा। तो यही है, this is Siddhant Agnihotri signing off.